नमस्कार दोस्तों, नई सोच नई दिशा में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे Tgt Medical Tet November 2019 में ये करवाया गया था GK Part 1। हम आज आपसे डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें। जो नए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको ऐसी ही मिलती रहे। जैसे ही Tgt Medical Tet November GK का पार्ट खत्म होगा तो आपको इस जीके पार्ट का ऑनलाइन टेस्ट का लिंक भी उपलब्ध करवा दिया जाएगा। तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखें और अंत तक देखें। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा पहला क्वेश्चन, झांझर नृत्य किस जिले से संबंध रखता है? तो चार ऑप्शन आपके पास हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। ये क्वेश्चन कई बार आपके एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। झांझर नृत्य कहाँ का लोकप्रिय नृत्य है? चंबा, मंडी, कुल्लू, लाहौल स्पीति। तो ए ऑप्शन राइट, चंबा जिले का ये लोकप्रिय नृत्य है। अगर आपको इन फ्यूचर एग्जाम में पूछा जाए तो ढांगी और ढेपक भी चंबा के लोकप्रिय नृत्य हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया गया था? तो ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। तब तक मैं आपको कुछ और बता दूं, तो कई बार आपको एग्जाम में इस तरह से भी पूछ लिया जाता है कि जो राष्ट्रीय ध्वज है उसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है, तो तीन अनुपात दो इसका अनुपात है। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि जो केसरी रंग है वो किसका प्रतीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनते हैं। तो जो केसरी रंग है वो आपका जागृति एवं शौर्य एवं त्याग का प्रतीक है। अगली बात करें सफेद रंग किसका प्रतीक है? जो सफेद रंग है वो किसका प्रतीक है, इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। सत्य एवं पवित्रता का ये प्रतीक है। अगली बात करें हरा रंग किसका प्रतीक है, तो जो हरा रंग है वो जीवन समृद्धि का प्रतीक है। इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अगली बात करें जब राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री एंड उपराष्ट्रपति की मृत्यु हो जाती है तो जो राष्ट्रीय ध्वज होता है उसके कितने दिन के लिए झुका दिया जाता है, तो वो बारह दिन के लिए झुका दिया जाता है। अगर पूर्व उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री एंड उपराष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए तो उस समय राष्ट्रीय ध्वज को कितने दिन के लिए झुका दिया जाता है, तो सात दिन के लिए। अगर वर्तमान समय की बात करें तो किसी भी किसी कारणवश प्रधानमंत्री, रा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति की मृत्यु होती है तो बारह दिन पूर्व में जो रहे प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, अगर उनकी मृत्यु हो जाए तो सात दिन के लिए राष्ट्रीय ध्वज को झुका दिया जाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनेंगे। तो राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया गया था? तो बी ऑप्शन राइट, 12 जुलाई 1947 को अपनाया गया था। ये रहा अगला क्वेश्चन, मैकमोहन रेखा का संबंध किससे है? तो ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं, तब तक मैं आपको बता दूं रेडक्लिफ रेखा का संबंध किससे है? रेडक्लिफ रेखा का संबंध किससे है? तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो ये भारत एंड पाकिस्तान के बीच में ये रेखा है, रेडक्लिफ रेखा। उसके बाद बात करें हिडनबर्ग रेखा, जो हिडनबर्ग रेखा है उसका संबंध किससे है? तो उसका संबंध है जर्मनी एवं पोलैंड। उसके बाद बात करें मैग्नीहोट रेखा, इसका संबंध किस देश से है? मैग्नीहोट रेखा, इसका संबंध किस देश से है? तो इसका संबंध है Germany and France, Germany and France. अगली बात करें जो सतारवीं समांतर रेखा है उसका संबंध किस देश से है? जो सतारवीं समांतर रेखा है। तो इस तरह क्वेश्चन की आपके एग्जाम में आएंगे, चाहे टीजीटी टेट हो, जेबीटी टेट हो, यहाँ से एक क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो सतारवीं रेखा का संबंध किस देश से है? उत्तरी एवं दक्षिणी वियतनाम, दक्षिणी वियतनाम का संबंध है सतारवीं समांतर रेखा से। अगली बात करें अठहत्तरवीं रेखा का संबंध किस देश से है? 38 जो हमारी समांतर रेखा उसका संबंध किस देश से है? तो उत्तरी एवं दक्षिण कोरिया से इसका संबंध है। अगली बात करें 49 जो रेखा है उसका संबंध किस देश से है? तो यूएसए एवं कनाडा से इसका संबंध है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो मैकमोहन रेखा का संबंध किससे है? तो D option right, Bharat and चीन। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें और ध्यान से देखें। आप मुझे ये बताएं कि जो पाकिस्तान की रेखा है उसका नाम क्या है? ये रहा अगला क्वेश्चन, भारत में चुनाव आयोग कब बना? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जो भारत में चुनाव आयोग कब बना, इस क्वेश्चन को हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो प्लीज़ ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। भारत में चुनाव आयोग कब बना? अगर आपको इसका आर्टिकल पूछा जाए तो 324 के तहत भारत में चुनाव आयोग का गठन किया जाता है। अगर इसकी पूछा जाए कि भारत में चुनाव आयोग की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, तो वो की जाती है आपके राष्ट्रपति के द्वारा।
राष्ट्रपति के द्वारा उनकी नियुक्ति की जाती किसकी? चुनाव आयोग की। कौन से अनुच्छेद में? 324। तो आप मुझे इसका राइट आंसर बताएं कि भारत में चुनाव आयोग कब बना था? तो सी ऑप्शन राइट, 1950 में भारत चुनाव आयोग बना था। ये रहा अगला क्वेश्चन, भारत का प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज कौन सा था? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है। भारत का प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज कौन सा था? चार ऑप्शन आपके पास हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। जितने भी क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं आने वाले हिमाचल एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। भारत का प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज कौन सा था? तो इसका राइट आंसर होगा थॉमसन कॉलेज रुड़की। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, तो ध्यान से देखें। ये रहा अगला क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश का भारत का सबसे अधिक ऊंचाई पर पोलिंग बूथ कहाँ है? तो चार ऑप्शन आपके पास हैं, चंबा, किन्नौर, सिरमौर, लाहौल स्पीति। हिमाचल प्रदेश का भारत का सबसे अधिक ऊंचाई पर पोलिंग बूथ कहाँ है? तो इसका राइट आंसर होगा लाहौल स्पीति में। लाहौल स्पीति के किस स्थान पे, इसका भी आप मुझे कमेंट में बताएं। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्मा भारत से कब अलग हुआ था? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, जो बर्मा भारत से कब अलग हुआ था? बर्मा भारत से कब अलग हुआ था? चार ऑप्शन आपके पास है, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। तो बी ऑप्शन राइट, उन्नीस सौ सैंतीस में भारत बर्मा भारत से अलग हुआ था। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय नेता कौन थे? जो पहले भारतीय थे उन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण दिया था, उनका नाम क्या था? तो चार ऑप्शन आपके पास हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं, वीडियो को अंत तक देखें। तो इसका राइट आंसर होगा अटल बिहारी वाजपेयी पहले भारतीय थे जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण दिया था। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। जय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? जय स्तंभ क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें और ध्यान से समझें और जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। जय स्तंभ कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा चित्तौड़गढ़, जो कि राजस्थान में स्थित है। जय स्तंभ वहां पे स्थित है। ये रहा अगला क्वेश्चन, प्रथम किस देश ने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था? तो ऐसा पहला कौन सा देश था जिन्होंने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था? America, Bharat, England, New Zealand. चार ऑप्शन आपके पास हैं, सोच समझ के इसका राइट आंसर बताएं। इस तरह के क्वेश्चन आपके टेट में पूछे जा रहे हैं। एक एक क्वेश्चन आपके हर एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। इन क्वेश्चनों से आपका रिवीजन भी हो रही है।
प्रथम किस देश ने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था? तो डी ऑप्शन राइट, न्यूजीलैंड ने महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था। ये रहा अगला क्वेश्चन, श्रीलंका कब स्वतंत्र हुआ? तो ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं, श्रीलंका कब स्वतंत्र हुआ? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है। जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं, श्रीलंका कब स्वतंत्र हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन राइट, उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में श्रीलंका स्वतंत्र हुआ था। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सूचना का अधिकार कब लागू हुआ था? चार ऑप्शन आपके पास हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। भारत में सूचना का अधिकार कब लागू हुआ था? चार ऑप्शन आपके पास हैं, ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा 12 अक्टूबर 2005 को सूचना का अधिकार लागू हुआ था। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। कश्मीर का भारत में विलय कब हुआ? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। कश्मीर का भारत में विलय कब हुआ? जब हम टीजीटी आर्ट्स का टेट इसमें डिस्कस कर रहे थे तो ये क्वेश्चन भी आपके उसमें पूछा गया था। तो आपको पता है कि एचपी बोर्ड भी रिपीटेड क्वेश्चन पूछ लेता है, तो हर क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें। कश्मीर भारत में विलय कब हुआ था? तो ए ऑप्शन इज राइट, छब्बीस अक्टूबर 1947 को कश्मीर में भारत का विलय हुआ था। भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर कब हुए थे? देखते हैं सबसे पहले कौन इसका राइट आंसर बता पाता है। भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर कब हुए थे? वीडियो को ध्यान से देखें और क्वेश्चन को भी ध्यान से समझें और ध्यान से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा 26 नवंबर 1949 को भारतीय संविधान पर हस्ताक्षर हुए थे। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? जल्दी से इसका राइट आंसर बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। अगर इसके वर्तमान समय की बात करें तो योजना आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में बनेंगे। तो आपको पता है कि हम वीडियो के अंत में जितने भी आपके भारत के नेशनल पार्क हैं उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे महाराष्ट्र में कितने आपके राष्ट्रीय उद्यान हैं, तो वो हैं तीन।
कौन कौन से? पहला था आपका पेंच राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र में स्थित है। सेकंड बात करें तानसा, तो ये भी आपके महाराष्ट्र में स्थित है। उसके बाद बात करें बोरी बिल्ली, बोरी बिल्ली भी आपकी महाराष्ट्र में स्थित है। बोरी बिल्ली राष्ट्रीय उद्यान आपके महाराष्ट्र में स्थित है। उसके बाद बात करें तो पंजाब में कितने, अगर किसी को पता है तो बताएं। तो पंजाब में एक ही आपका नेशनल पार्क है, उसका नाम है अबोहर। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो महाराष्ट्र में कितने हैं? तीन। पंजाब में कितने? एक। महाराष्ट्र की बात मैंने आपको बता दिया, पेंच, तानसा, बोरी बिल्ली, और उसके बाद आता है पंजाब में, तो पंजाब में जो एक ही है उसका नाम है अबोहर। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको समय समय पर मिलती रहे। तो मिलते हैं अब अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।